हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी के चैनल में आपका स्वागत है। हम Rpsc 1st grade gk में शैक्षिक प्रबंधन पढ़ रहे थे। 16 topic कंप्लीट हो चुके हैं। इस महीने के अंत तक या एक दो दिन बाद अगले महीने के अपने शैक्षिक प्रबंधन कंप्लीट हो जाएगा। तो आज का हमारा topic है सत्रहवां topic, सर्व शिक्षा अभियान Ssa। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 तथा प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 के तहत सर्व शिक्षा अभियान की संकल्पना अभिव्यक्त हुई थी। तो सबसे पहले सर्व शिक्षा अभियान की संकल्पना कहां व्यक्त हुई थी, कब व्यक्त हुई थी? राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 में तथा प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 के तहत। नवंबर 2000 में केंद्र सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान को मंजूरी प्रदान कर दी। नवंबर 2000 में केंद्र सरकार ने सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम को मंजूरी प्रदान की। सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम सत्र 2000-2001 से क्रियान्वित किया गया। सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम कब से क्रियान्वित हो रहा है? सत्र 2000-2001 से। सबके लिए शिक्षा को ध्यान में रखते हुए अक्टूबर 1998 में राज्यों के शिक्षा मंत्रियों का एक सम्मेलन बुलाया गया था। सर्व शिक्षा अभियान तो क्रियान्वित हो गया, सबके लिए उसके बाद शिक्षा को ध्यान में रखते हुए अक्टूबर 1998 में राज्यों के शिक्षा मंत्रियों का एक सम्मेलन बुलाया गया था। फिर आता है राजस्थान में सर्व शिक्षा अभियान की क्या भूमिका है कि राजस्थान में ये सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम जो है 2001-2002 से प्रारंभ किया गया, जो कि वर्तमान में अभी सभी जिलों में चल रहा है। सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम कब से शुरू हुआ था भारत में? 2000-2001 से, जबकि राजस्थान में सर्व शिक्षा अभियान कार्यक्रम 2001-2 से प्रारंभ किया गया, जो कि वर्तमान के सभी जिलों में चल रहा है। राजस्थान में केंद्र और राज्य की भागीदारी का वित्तीय अनुपात क्या है सर्व शिक्षा अभियान में? नौवीं पंचवर्षीय योजना में तो सर्व शिक्षा अभियान में योगदान था केंद्र का 85% और राज्य का 15% अनुपात था। ये इनकी भागीदारी थी नौवीं पंचवर्षीय योजना में केंद्र और राज्य की पिचासी अनुपात पंद्रह। फिर दसवीं पंचवर्षीय योजना में केंद्र और राज्य की भागीदारी हुई सर्व शिक्षा अभियान में पिचहत्तर अनुपात पच्चीस। वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान में केंद्र और राज्य का वित्तीय अनुपात कितना है? पैंसठ अनुपात पैंतीस। ये आप याद रखें कि वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान में केंद्र और राज्य की भागीदारी है राजस्थान में पैंसठ अनुपात पैंतीस। राजस्थान में सर्व शिक्षा अभियान की नोडल एजेंसी कौन सी है? राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद जयपुर। ये राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद जयपुर जो है ये राजस्थान में सर्व शिक्षा अभियान की नोडल एजेंसी है। स्टार्टिंग में सर्व शिक्षा अभियान की अवधि 2010 तक रखी गई थी, जिसे बढ़ाकर 2012 तक कर दिया गया था। स्टार्टिंग में जब सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत हुई थी तब इसकी अवधि कब तक रखी गई थी? 2010 तक रखी गई थी, जिसे बाद में बढ़ाकर 2012 तक कर दिया गया था।
अब आते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान के उद्देश्य क्या है कि विद्यालय की जो प्रणाली है पढ़ाने की, समुदाय की सहभागिता के द्वारा उसमें प्रारंभिक शिक्षा का सार्वजनिकरण करना और गुणवत्तापूर्ण बेसिक शिक्षा प्रदान करना। और बेसिक शिक्षा के बारे में सर्व सर्वप्रथम अपने विचार व्यक्त करने वाले कौन थे? महात्मा गांधी। तो विद्यालय प्रणाली में समुदाय की सहभागिता के द्वारा प्रारंभिक शिक्षा का सार्वजनिकरण करना, अर्थात सब तक प्रारंभिक शिक्षा पहुंचाना और गुणवत्तापूर्ण बेसिक शिक्षा अर्थात आधारपूर्ण आधारपूर्ण शिक्षा प्रदान करना सर्व शिक्षा अभियान का उद्देश्य है। अब आते हैं कि सर्व शिक्षा अभियान की कार्य योजना क्या है। शिक्षा से वंचित जो बालक है उन्हें जोड़ना, अर्थात 100% नामांकन सुनिश्चित करना। 6 से 14 वर्ष के बालकों को 8 वर्ष की विद्यालय शिक्षा 2010 तक उपलब्ध करवाना। या आप याद रखें कि 6 से 14 वर्ष के बालकों को 8 वर्ष की विद्यालय शिक्षा सर्व शिक्षा अभियान की कार्य योजना के तहत कब तक उपलब्ध करवाना का लक्ष्य है? 2010 तक। लिंग और सामाजिक भेदभाव को समाप्त करना, बालकों का 100% नामांकन सुनिश्चित करना, ठहराव सुनिश्चित करना, विभिन्न कार्यक्रमों द्वारा शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार करना, विद्यालयों से बाहर रहने वाले बालकों की वैकल्पिक शिक्षा और नवाचारी शिक्षा सुनिश्चित करना, शोध और मूल्यांकन सुनिश्चित करना, Prabandhan ढांचा और संस्थागत क्षमता निर्णय लेना, सामुदायिक गतिशीलता प्रदान करना और प्रबोधन देना। तो इसमें आप यह याद रखें, सर्व शिक्षा अभियान की कार्य योजना के तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को 8 वर्ष की विद्यालय शिक्षा 2010 तक उपलब्ध करवाने का कार्य योजना में शामिल किया गया है। अगला आता है सर्व शिक्षा अभियान की क्रियान्विति कितने स्तरों पर की गई है? तो सर्व शिक्षा अभियान की जो क्रियान्विति होती है वो दो स्तर पर की गई है। एक तो है राष्ट्रीय स्तर पर, जिसका अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री और उपाध्यक्ष होता है मानव संसाधन और विकास मंत्री। राष्ट्रीय स्तर पर तो होता है सर्व शिक्षा अभियान में अध्यक्ष प्रधानमंत्री और राष्ट्रीय स्तर पर उपाध्यक्ष होता है मानव संसाधन और विकास मंत्री। फिर इसका दूसरा स्तर आता है सर्व शिक्षा अभियान की क्रियान्विति में राज्य स्तर पर, और राज्य स्तर पर अध्यक्ष होता है मुख्यमंत्री और उपाध्यक्ष कौन होगा? शिक्षा मंत्री। फिर आता है सर्व शिक्षा अभियान का संगठन या संरचना या ढांचा किस प्रकार का होता है, तो इसमें राज्य स्तर पर भी सर्व शिक्षा अभियान का संगठन होता है, फिर जिला स्तर पर, फिर ब्लॉक स्तर पर, फिर संकुल स्तर पर। तो देखते हैं अपन राज्य स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का मुख्यालय राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद आर सी डबल ई है और इसका मुखिया कौन होता है? राज्य स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का आयुक्त होता है और इसके बाद अतिरिक्त आयुक्त और उपायुक्त होते हैं। तो सर्व शिक्षा अभियान का राज्य स्तर से लेकर संकुल स्तर तक इसका संगठन होता है। राज्य स्तर पर इसका मुख्यालय राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद होता है और राज्य स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का मुखिया कौन होता है? आयुक्त होता है। इसके बाद अतिरिक्त आयुक्त और उपायुक्त होते हैं। फिर आते हैं जिला स्तर पर। जिला स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का मुख्यालय जिला परियोजना समन्वय कार्यालय होता है।
जिला स्तर पर Ssa का मुख्यालय जिला परियोजना समन्वय कार्यालय होता है और जिला स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का मुख्यालय कौन होता है? डीईओ या डीपीसी होता है। डीईओ और डीपीसी का सहयोगी कौन होता है? एडीपीसी होता है। तो आप याद रखिए कि जिला स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का अभियान का मुखिया कौन होता है? डीईओ या डीपीसी लेवल का अधिकारी होता है। और डीईओ या डीपीसी लेवल के अधिकारी का सहयोगी कौन होता है? एडीपीसी होता है। फिर आता है बीआरसी या ब्लॉक स्तर। ब्लॉक स्तर का मुखिया बीआरसीएफ या बीईओ होता है और बीआरसीएफ का सहयोगी कौन होता है? संदर्भ व्यक्ति आरपी होता है, ये अपन पहले पढ़ चुके हैं। उसके बाद होता है सीआरसी या संकुल स्तर पर, और संकुल स्तर पर इसका मुखिया कौन होगा? सीआरसीएफ होगा। वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान का जिला स्तर का मुखिया जिला शिक्षा अधिकारी को बनाया गया है। पहले कौन था? डीईओ या डीपीसी लेवल का अधिकारी होता था, लेकिन वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान का जिला लेवल पर मुखिया जिला शिक्षा अधिकारी को बनाया गया है। ब्लॉक स्तर पर सर्व शिक्षा अभियान का मुखिया ब्लॉक प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी को बनाया गया है और वर्तमान में जो है ये संकुल स्तर को समाप्त कर दिया गया है। आपसे पूछ ले कि वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान के संगठन में शामिल नहीं है तो ये संकुल स्तर शामिल नहीं होगा क्योंकि संकुल स्तर को वर्तमान में समाप्त कर दिया गया है। वर्तमान में सूचनाएं स्कूल से नोडल को पहुंचती है, उसके बाद ब्लॉक स्तर पर ब्लॉक संदर्भ केंद्र को तथा जिला स्तर पर जिला परियोजना समन्वय कार्यालय को भेजी जाती हैं और यहां से ये फिर ये सूचनाएं राजस्थान प्रारंभिक शिक्षा परिषद आरसीईई को भेजी जाती हैं। तो आप याद रखना, स्टार्टिंग में तो ये संगठन का ढांचा था राज्य स्तर, जिला स्तर, ब्लॉक स्तर और संकुल स्तर, लेकिन वर्तमान में ब्लॉक स्तर या संकुल स्तर को समाप्त कर दिया गया है। तो वर्तमान में सर्व शिक्षा अभियान के संगठन में तीन ही शामिल है, राज्य स्तर, जिला स्तर और ब्लॉक स्तर। और Ssa का जिला स्तर पर मुखिया जिला शिक्षा अधिकारी को वर्तमान में बनाया गया है, जबकि पहले कौन होता था? डीईओ या डीपीसी। और ब्लॉक स्तर पर मुखिया होता है बीआरसीएफ या बीईओ और वर्तमान में ब्लॉक प्रारंभिक शिक्षा अधिकारी को बनाया गया है। यह आपका सर्व शिक्षा अभियान topic कंप्लीट हो गया। इसके बाद अपन पढ़ेंगे सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत संचालित कार्यक्रम कौन कौन से हैं। बड़ा topic है ये। सबसे पहले आएगा प्रारंभिक स्तर पर बालिकाओं की शिक्षा के लिए राष्ट्रीय कार्यक्रम एनपीजीएल, फिर आएगी कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय जिसका अलग ही topic है अपने केजीबीवी, फिर आएगा मीना मंच, फिर आएगी वैकल्पिक शिक्षा, फिर आएगी CWSN child with special need, फिर आएगी लहर, फिर आएगी काप कंप्यूटर एडेड लर्निंग प्रोग्राम, फिर आएगी school management information system SMIS, फिर इसके बाद आएगा संबलन योजना आवासीय विद्यालय छात्रावास, फिर इसके बाद आएगा रेगिस्तानी छात्रावास, माइग्रेटरी छात्रावास। तो उसके बाद अपना topic कंप्लीट होगा। फिर अपन उसके बाद कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय पढ़ेंगे। तो पढ़ते रहिए आपके अपने चैनल के साथ। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।